जय हिंद everyone, welcome to Bhaav Vibhoor channel. हमने अपना ncc का स्पेशल सब्जेक्ट आर्मी विंग का स्टार्ट किया था, जिसमें पहला टॉपिक था general about ARMED FORCES, second था MAP READING, तीसरा वेपन ट्रेनिंग, चौथा fcbc, पांचवा मिलिट्री हिस्ट्री और छठा कम्युनिकेशन। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट इसलिए होते हैं क्योंकि Specialized Subject से ही आपके प्रैक्टिकल्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, जो viva होता है ना, उसमें सारे सवाल इसी टॉपिक से पूछते हैं और बाहर से कुछ नहीं पूछते। तो हमने ये वाला जो टॉपिक था आर्म्ड फोर्सेस का, ये कंप्लीट कर लिया है। उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो देख ली होगी। MAP READING भी पूरा cover हो चुका था, इसकी वीडियो भी आपने देख ली होगी। ऑल राइट, आज मैंने बोला था कि आपको fcbc cover करवाएंगे, तो fcbc आज हम cover करेंगे, fieldcraft battle craft. ठीक है, Fieldcraft battle craft जिसको शॉर्टकट में बोलते हैं fcbc। ठीक है, इसके अंदर पे देखो दो टॉपिक आते हैं, पहला आएगा fieldcraft का और दूसरा आएगा battle craft का। Fieldcraft फील्ड से रिलेटेड होगा, मतलब किसकी क्राफ्टिंग करनी है, ज़मीन की, मतलब जो ground हो गया वो कैसा होने वाला है, target वगैरह कैसे सेट करेंगे, camoflage या concealment कैसे करने वाले हैं। इसके अंदर जिस टॉपिक आएंगे आपके, डिस्क्रिप्शन ऑफ ground हो गया है ना, या concealment कैसे करेंगे, कोई फौजी किसी जगह पे छुपेगा कैसे, judgingdistance कितनी दूरी से कोई इंसान कैसा दिखाई दे रहा है वो चीज़, target का movement कैसे करेंगे, जमीन पीछे crawl किया घिसट घिसट के नहीं चले जाते, वो सब कुछ movement इसके अंदर पढ़ने वाले हैं हम। तो ये होगा आपका fieldcraft. उसके अंदर ये, ये टॉपिक्स मेक श्योर आप याद रख लेना, क्योंकि मैंने कुछ प्रीवियस सी सर्ट के पेपर में देखा है, उनमें एक टॉपिक तक पूछ लेते हैं कि fieldcraft comprises of ऐसे करके, तो ये पांच टॉपिक आप लिख देना उसमें, है ना। नेक्स्ट इसमें आएगा ये इंडेक्स है बेसिकली, और कुछ नहीं है, इंडेक्स बता रहा हूँ आपको। अगला आएगा आपका battle craft. Battle craft होगा लड़ाई से संबंधित, लड़ाई कौन करेंगे, फौजी, तो फौजी की, अ, सेक्शन होंगे, बटालियन वगैरह, तो वो सब कुछ बैटल में, बैटल की क्राफ्टिंग आएगी, लड़ाई से संबंधित चीज़ें आएंगी, जैसे फील्ड सिग्नल, किसी इंसान को सिग्नल वगैरह कैसे देने हैं, सेक्शन फॉर्मेशन कैसे करेंगे कि, अ, कहीं हमला करने जा रहे हैं तो किस तरह का सेक्शन हम फॉर्म करके जाएं, फायर एंड movement, वहाँ पे तो target इंडिकेट कर दे, यहाँ पे सीधा दागो गोलियाँ, और या movement कैसे करने वाले हैं फायर का, वही चीज़। ठीक है, सेक्शन बैटल ड्रिल कैसे करते हैं वो, फायर कंट्रोल ऑर्डर्स क्या होते हैं वो सब कुछ, पेट्रोल कितने टाइप के पेट्रोल होते हैं, कैसे कैसे पेट्रोलिंग की जाती है जगह पे, वो सब कुछ हम इसमें पढ़ने वाले हैं। ये वाला जो पार्ट है ये वीडियो का पार्ट वन है। इस वीडियो के पार्ट में मैं आपको ये fieldcraft cover करवा दूंगा और सेकंड पार्ट में आपको battle craft cover करवाया जाएगा। शुरू करें। सबसे पहला हम पढ़ेंगे डिस्क्रिप्शन ऑफ ground. ठीक है, सबसे पहले टॉपिक पढ़ने वाले हैं डिस्क्रिप्शन ऑफ ground. तो इसमें सबसे पहले most important and very easy question पूछते हैं डिस्क्रिप्शन ऑफ ground में, typesofground. तो आप बताएंगे, ये viva में पूछा था सवाल है ना, ये भी पूछते हैं और ये पूछते हैं what is deadground, viva के क्वेश्चन से ही, और पेपर में तो पूछेंगे ही पूछेंगे, रिटर्न में तो इंपॉर्टेंट है ही। ठीक है, तो there are mainly four typesofground. अगर आपसे पूछे typesofground बताओ तो आप कहोगे कि सर चार टाइप के मेनली ground होते हैं। कौन कौन से? Broken ground, flat and openground, high ground, deadground. कौन कौन से होते हैं? Broken ground, flat and openground, high ground, deadground. इनके नाम आपको याद हो काफ़ी है, इनफ है। ठीक है, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ब्रोकन ground का मतलब क्या हो गया? ब्रोकन मीन्स ऊबड़ खाबड़ ground, जिस पे बहुत ज़्यादा cover हो। अब cover का मतलब क्या होता है यहाँ पे? Cover का मतलब होता है कि बहुत सारी बुशेस, झाड़ झंकाड़, पेड़ पौधे, पत्थर, टूटा फूटा हो मतलब, तो उसको ब्रोकन ground बोलते हैं। ये बहुत अच्छा होता है लड़ाई के लिए, वॉर पर्पज से ये वाला ground अच्छा होता है। कौन सा? ब्रोकन वाला, क्योंकि इसमें एनी, छिप सकते हैं, crawl कर सकते हैं बच बच के, ये सारे movement इसमें हो जाते हैं। दूसरा इसमें एक टर्म आपको पढ़ने को मिलेगी अगर कभी किताब खोलोगे तो, flat trajectory, flat trajectory weapons. ये फ्लैट ट्रेजेक्टरी वेपन से बचा देता है हमको। किससे? फ्लैट ट्रेजेक्टरी वेपन से ब्रोकन ground हमें बचा देता है। अब इसका मतलब क्या होता है फ्लैट ट्रेजेक्टरी? ट्रेजेक्टरी मतलब होता है वो वाला पाथ, वो वाला रास्ता जो बुलेट cover करती है। जैसे सपोज करो ये कोई गन हो गई हमारी या राइफल समझ लो, यहाँ से मैंने कोई बुलेट इसमें से फायर करी, ठीक है, तो वो बुलेट ऐसे जाएगी थोड़ा सा, ये उसका movement होता है, हल्का सा कर्व सा उसका movement होता है। तो ये इसने ये वाला एक पाथ फॉलो किया, पाथ फॉलो किया ना, ये रास्ता गया यहाँ से जा जाके बुलेट यहाँ गई, तो ये हुआ ट्रेजेक्टरी ऑफ द बुलेट। ये क्या हो गया? Trajectory of the bullet. और ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है अप्रोक्सीमेट, ये बिल्कुल सीधी गई है बुलेट, तो हम इसको बोल देते हैं फ्लैट ट्रेजेक्टरी वेपन। ये फ्लैट में आ गया। लेकिन सपोज करो मैंने बोला कि हैंड ग्रेनेड फेंक देता हूँ मैं कहीं पे से निकाल के, तो हैंड ग्रेनेड कैसे फेंका जाएगा? हैंड ग्रेनेड ऐसे फेंकेंगे उड़ा के, तो ये फ्लैट ट्रेजेक्टरी नहीं है, ये सीधा थोड़ी गया, ये तो घूम के गया। ये, ये अनफ्लैट या फिर कर्व्ड ट्रेजेक्टरी वेपन्स बोल देते हैं इनको, या पैराबोलिक भी बोलते हैं। मेरे ख्याल से ये टर्म क्लियर होगी होगी। तो जो ब्रोकन ground है, अब उसमें देखो यहाँ पे कोई पत्थर है और उसके पीछे कोई इंसान ऐसे फौजी लेट रखा है, तो सपोज करो यहाँ से गोली मारी तो वो बच जाएगा ना, फ्लैट वाले से तो बच जाएगा। तो ब्रोकन ground हमें फ्लैट ट्रेजेक्टरी वेपन से बचा लेता है। लेकिन सपोज करो ग्रेनेड फेंक दिया तब तो भाई गए। <laughs> ठीक है, क्लियर होगी ये टर्म, अब इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे आप। फ्लैट एंड openground, देखो नाम से क्लियर है, इमेजिन कर लो आपका क्रिकेट का ground होता है जैसा या फुटबॉल का, सेम वही, ठीक है। हाई ground, हाई ground होता है ज़मीन से थोड़ा उठा हुआ, प्लेटी वाला रीजन हो गया है ना, उसको बोलते थे हाई ground. डेड ground होता है ground not visible to the observer. क्या होता है dead ground? The ground not visible to the observer. Suppose करो कोई इंसान यहाँ पे खड़ा हो रखा है, यहाँ से वो देख रहा है ना, और यहाँ पे ऐसे खाई आ गई नीचे गड्ढा, तो ये वाला पोर्शन क्या हो गया उसके लिए? डेड ground. ये सपोज करो यहाँ पे कोई माउंटेन आ गई, तो वो यहीं तक थोड़ी, यहीं तक ही तो देख पाएगा, अब पहाड़ के अंदर से थोड़ा ना आगे घुसा के देख लेगा, तो ये इसके पीछे का जितना भी ground हो गया वो उसके लिए क्या हो जाएगा? डेड ground. क्या हुआ dead ground? Ground which is not visible to the observer, जो इन ऑब्जर्वर को दिखाई ना दे वो डेड हो गया, खत्म। आगे बढ़ जाऊँ, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक आपसे पूछते हैं डिस्क्रिप्शन ऑफ ground. देखो डिस्क्रिप्शन ऑफ ground बेसिकली किसी भी ground को डिफाइन करने के लिए यूज़ होता है थोड़ा सा, वो तो टाइप पूछ लिए, लेकिन डिस्क्रिप्शन आप कैसे डिस्क्राइब करोगे ground को। एक ground कोई दे दिया आपको, पकड़ा दिया कि ये ground है आपका, अब इसको डिस्क्राइब करिए, तो आप बताओगे कि किसी भी ground को हम तीन टुकड़ों में तोड़ सकते हैं। पहला हो सकता है foreground, middle ground and distance ground. कौन कौन से? Foreground, middle ground and distance ground. Foreground हम बोलेंगे जो 300 यार्ड तक का होगा। जैसे सपोज करो ये कोई ground दे दिया हमको, मैं यहाँ, मेरे को यहाँ खड़ा कर दिया, बोला बताओ जरा इसका डिस्क्रिप्शन बताना ground का, तो यहाँ से तीन यार्ड, 300 यार्ड तक का रास्ता जो ये होगा जगह, तो ये वाले को मैं बोल दूंगा सर ये फोर ground हो गया आपका। अब 300 यार्ड से लेके 500 यार्ड तक का जो ये जगह हो जाएगी, 300 यार्ड से लेके 500 यार्ड तक की जो बीच वाला जो एरिया हो जाएगा उसको मैं बोल दूंगा सर ये मिडल ground. अब इससे बाहर वाला जो ये सारा ये बाकी सारा बच गया, ये वाला मैं बोल दूंगा डिस्टेंस ground है, है ना। तो मुझसे सपोज करो पूछा कि यहाँ पे एक target लगा रखा है, यहाँ पे कोई एनिमी खड़ा है या जो भी है ना, तो मुझसे पूछा कि अच्छा बताना जरा ये एनिमी कहाँ खड़ा हो रखा, तो मैं देखूंगा ये 300 यार्ड से दूर खड़ा है, तो मैं बता दूंगा सर ये मिडिल ground में खड़ा हो रखा है, या फिर इस यहाँ यहीं कहीं कोई target लगा है, तो अगर क्वेश्चन पूछ लिया कि कहाँ है target बताओ, तो मैं बोल दूंगा सर डिस्टेंस ground पर है target. ये क्लियर हो गया डिस्क्रिप्शन। तीन टाइप के कौन कौन से, foreground, middle ground, distance ground. Foreground होता है 300 यार्ड तक, मिडिल ground होता है 300 से 500 यार्ड तक, और डिस्टेंस ground होता है 500 यार्ड के बाद वाला सारा। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, observation and concealment, this is something very important. अगर कोई इंसान आर्मी में जाना चाहता है, फाइटिंग आर्म्स में जाना चाहता है, तो उसके लिए द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग होती है ऑब्जर्वेशन एंड concealment. Concealment होता है खुद को छिपाना, ठीक है, concealment खुद को छिपाना। ऑब्जर्वेशन होता है कि अपने आप तो छिप गए, अब उस छिपी हुई जगह से एनिमी की, दुश्मन की पोजीशन देखो कहाँ है, कैसे है, क्या हरकत कर रहा है, ताकि उसको शूट डाउन कर सको या मार सको। ठीक है, ये बोला जाता है जिस फौजी को concealment नहीं आया उसका वो डेड वापस आता है, मतलब this is something most important, उसके लिए आना ही चाहिए। तुम नहीं छिपाओगे तो गोली मारी जाएगी, ये चीज़ होती है। ये क्लियर हो गई, टर्म्स क्लियर हो गई दोनों। इसमें देखो अगला, इसमें मेनली पूछते हैं पर्सनल camoflage एंड concealment. अब concealment मैंने बोला खुद को छिपाना, camoflage होता है कि जिस इन्वायरमेंट में आपको दे दिया उसके अंदर पे मिक्स हो जाना। Concealment खुद को छिपाना, camoflage अपने सराउंडिंग्स में बिल्कुल मिक्स हो जाना। जैसे camoflage के आपने फोटोज़ वगैरह देखे होंगे काफ़ी सारी, घास घूस पत्ते उत्ते ओढ़ के पूरे जंगल में ऐसे खड़े हो जाते हैं, या फिर अगर डेसिडियस फॉरेस्ट है, येलो वाला कुछ एरिया है, तो उसमें वैसे करके ब्राउन से क्लोथ पहन के बिल्कुल छिप जाते हैं, तो camoflage होता है। एक तरह से concealment ही है, camoflage करके खुद को छिपा रहे हैं, समझ रहे हो। इस camoflage का ही आप एग्जाम्पल दे सकते हो कि सर देखिए जैसे बहुत सारी आर्मी वगैरह होती है ना, तो उनकी यूनिफॉर्म डिफरेंट होती है। अगर आप राजस्थान साइड में वो दिए जाएंगे पोस्टिंग आपकी, तो आपको ब्राउन खाकी से कलर की, रेत कलर की यूनिफॉर्म देंगे। सपोज करो आपकी पोस्टिंग लद्दाख या सियाचिन में दे दी, तो आपको वाइट कलर के कपड़े दिए जाएंगे, ताकि आप आराम से इन्वायरमेंट के साथ में मिक्स होकर छुप सको। और जैसे सपोज करो आप फॉरेस्ट में दिए, तो वो आपका पैचेस वाला होते हैं ना कपड़े, जिसपे डार्क ग्रीन वैसे वैसे धब्बे से लगे होते हैं, वो वाला, वो यूनिफॉर्म डिफरेंस हो जाता है। किस चीज़ के लिए? camoflage करने के लिए। यहाँ तक क्लियर होगी बात, ठीक है। अब एक बढ़िया camoflage कैसे किया जाता है? करेक्ट यूज़ ऑफ cover करके, मतलब अगर आप cover जो प्रोवाइडेड है उसका यूज़ ठीक से करते हैं तो आप बेहतरीन camoflage कर सकते हैं। अब cover क्या होता है मैंने अभी भी बताया, जितने भी आपको पेड़ पत्ते झाड़ झंकाड़ जो भी चीज़ मिल गई वहाँ पे है ना, उसके अंदर पे कैसे मिक्स होके छुप सकते हो वो। अब देखो इसमें ये वाले एक हज़ार बार ये क्वेश्चन पूछ रखा है, ये वाला fill in the blanks format में पूछ देते हैं। इन टर्म्स को एक बार ध्यान से देख लो, समझ में आ जाएंगी।
ये बोलते हैं कि look while camoflage, look through the cover not over it. जैसे सपोज करो ये कोई मेरे आगे झाड़ है, मेरे आगे कोई झाड़ है, है ना, तो इसके लुक थ्रू द cover मतलब इसके बीच में कोई जगह दिख रही है ना, जैसे कोई पत्ते उत्ते पेड़ वेड़ होता है ना, तो इसके बीच में से देखो अंदर से, जैसे यहाँ पे खड़े हो रखे हो ना आप इस जगह पे, इस जगह पे इंसान कोई खड़ा हो रखा है, तो इसके बीच में से देखो, look through the cover not over it. अपनी ऐसे cover के ऊपर उठ के ऐसे अपनी मुंडी इधर ऊपर उठा के नहीं देखना, एनिमी को दिख जाओगे तुम, तुम आंखों से देखोगे तुम्हारा हेड, तुम्हारी कैप सब कुछ दिख जाएगी। तो ये look through the cover not over it, ये क्लियर हो गया इतना बात। दूसरा बोलते हैं कि अगर सपोज करो कि बहुत घना है, ये वाली झाड़ जो है ना बहुत ज़्यादा ही घनी है, कि ऐसा है कि सर हम इसके अंदर से देख नहीं पा रहे, तो ऑप्शन होता है आपके पास लुक भी इधर से, यहाँ से, साइड साइड से देखो आप, इधर इधर साइड साइड से देखो, ऊपर से तो तब भी नहीं देखना, ऊपर से खतरा रहता है। अब ऐसे ही इंसान खड़ा होता बीच में से दिख ही नहीं रहा, तो कोने कोने में से देखो, कोने कोने में से देखिए, ऊपर से नहीं देखना होता। ये चीज़ क्लियर होगी। ऐसे करके आपसे वो फिलअप्स में पूछेंगे, आप उसमें लिख देना आराम से, आप क्लियर हुई ये चीज़, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आता है अवॉइड स्काईलाइन। cover यूज़ करते हुए आपको स्काईलाइन अवॉइड करनी है। अब स्काईलाइन क्या होती है ये देखो, स्काईलाइन मतलब होता है कि आपका जो बैकग्राउंड वगैरह है ना उसको आप बिल्कुल रफ रखो ताकि उसमें आपकी शेडो मिक्स हो जाए। कोई इंसान इमेजिन करने की ट्राई करो, आप जंगल के अंदर पे हो तो आपका बैकग्राउंड आपको ऐसा रखना है कि बहुत सारे पत्ते वत्ते ऐसे चीज़ें पड़ी हों जिसमें आपकी शेडो जो है ना मिक्स हो जाए, पता ही ना चले कि कोई इंसान खड़ा भी नहीं। स्काई लाइन बोलते हैं कि जैसे आपने चले कहीं से, आपके पीछे पे वाटर आ गया, वाटर कैसा है बिल्कुल प्लेन हो गया, तो वहाँ से अगर जा रहे होंगे तो वाटर पे परछाई दिख, आप तो छुप छुप के जा रहे हो लेकिन आपकी परछाई पानी पे पड़ रही है, पानी पे आपकी परछाई का movement दिख जाएगा, दुश्मन पकड़ लेगा आपको। ये चीज़ क्लियर हुई। तो इस, इस चीज़ को बोलते हैं कि स्काई लाइन अवॉइड करो, अपनी परछाई का movement को अवॉइड करो, इसको सिलुएट भी बोलते हैं, है ना। तो स्काई लाइन समझ में आ गई, डायरेक्ट एकदम पकड़ में आ जाते हैं अपनी शेडो से, शेडो के movement से जो पकड़ में आते हैं, मतलब स्काई लाइन ख़राब थी उनकी, स्काई लाइन में पकड़ गए। ये चीज़ क्लियर। अगला देखिए, in building use wall shadow. जैसे किसी बिल्डिंग वगैरह के अंदर से अगर आपको फाइट करनी पड़ रही है, ऐसा कुछ हो रहा है, तो उसमें आपकी जो दीवार पे शेडो बनती है ना उसका अच्छा यूज़ करिए। अपनी शेडो का भी यूज़ करो दुश्मन को बहकाने के लिए, और दुश्मन की शेडो का यूज़ करो उसको target करने के लिए। इतना क्लियर हुआ। Use rough dark irregular background. देखो स्काई लाइन से अवॉइड करने के लिए कि रफ बैकग्राउंड यूज़ करिए, डार्क कलर का हो, इरेगुलर हो, मतलब बिल्कुल यूनिफॉर्म ना हो, कोई प्लेन वॉल है, कोई प्लेन हिल हो गई, उसके आसपास जाके मत खड़े हो जाओ बिल्कुल, है ना। रफ होना चाहिए, ऊबड़ खाबड़ हो, जिसके अंदर अच्छे से मिक्स हो सके इंसान। क्लियर, क्योंकि प्लेन से एकदम पता चल जाता है, प्लेन बैकग्राउंड पर कभी इंसान नहीं छुप सकता। Avoid regular spacing. Regular spacing का मतलब क्या होता है, देखो किसी चीज़ के बीच में बिल्कुल रेगुलर स्पेसिंग होती है ना तो पकड़ में आ जाता है, तो इसीलिए सेक्शन फॉर्मेशन करवाते हैं स्क्वाड वगैरह में, ठीक है। रेगुलर स्पेसिंग को आपको अवॉइड करना है, बिल्कुल इक्वल स्पेस स्क्वाड में खड़ा रखे तो पता ही चल जाएगा फौज खड़ी है, ठीक है, इसलिए इरेगुलर स्पेसिंग में रहना चाहिए। दूसरा इसमें एक चीज़ और आती है कि अपनी बॉडी पार्ट्स को ऐसे, जैसे आपने राइफल पकड़ी है और ऐसे करके बहुत सारी पोजिशंस होती हैं, उसमें अपने बॉडी पार्ट्स के बीच में गैप छोड़ना अवॉइड करो।
परछाई में एक जो शेडो बन रही है उसके अंदर जितने गैप्स होंगे उतना ज़्यादा आसान होगा उस परछाई की प-, उसको पकड़ पाना, है ना, एकदम पता चल जाएगा वहाँ पे कोई इंसान है। लेकिन सपोज करो बिल्कुल ऐसे कंप्रेस होके बिल्कुल बिना गैप के आप खड़े हो रखे हो, चिपक के एकदम अपने हा-, हाथों पैरों को लिम्स को लगा के बिल्कुल, तो आपको पहचान पाना बहुत मुश्किल काम होगा। ये चीज़ अभी आगे भी बताऊँगा कैसे, ठीक है। ये क्लियर, यहाँ तक क्लियर, कोई दिक्कत किसी को? ठीक है। अगला देखो, factors that make objects visible, something very important, इसको भी viva में पूछते हैं बार बार और पेपर में तो पूछते ही पूछते हैं। इसमें से कोई पाँच सात आप याद रख लेना, ठीक है। फैक्टर दैट एड रिकग्निशन, ऐसे भी लिखा हुआ मिल जाएगा ये क्वेश्चन आपको, फैक्टर्स दैट एड रिकग्निशन मतलब सपोज करो कि आप खड़े हो रखे हो, ऐसे क्या फैक्टर हैं कि जिससे आपको दुश्मन की पोजीशन पता चल जाएगी, या ऐसे क्या फैक्टर है जो आपकी पोजीशन पकड़वा देंगे दुश्मन से। तो सबसे पहला होता है शेप, किसी पर्टिकुलर चीज़ की शेप उस, उस पकड़ा सकती है आराम से। जैसे कि सपोज करो आपने हेलमेट पहन रखा है, तो हेलमेट कि कैसा होता है ना, शाइनी सा चिकना सा, तो दूर से देख के पहचान लेगा इंसान है वहाँ पे कोई पक्का, उसकी शेप अलग ही होती है बिल्कुल, ठीक है। तभी अब कैप वगैरह देखिए ना, अलग अलग टाइप की होती है टेरेन्स में, बहुत डिफरेंट डिफरेंट होती हैं, कुछ पत्ते वत्ते भी लगे होते हैं जो खतरनाक टेरेन वाले होते हैं, ठीक है। सेकंड देखिए शेडो, आपकी परछाई मैंने पहले ही बताया, सिंपल आप खड़े हो रखे कहीं पे परछाई पड़ी पकड़ में आ जाओगे। तीसरा होता है सिलहुट, सिलहुट मीन्स होता है चलती हुई परछाई, आपकी परछाई का movement पकड़ में आ गया, आप तो पकड़ में नहीं आए, आप तो छुप छुप के जा रहे थे, लेकिन आपकी परछाई पानी पे पड़ी या हिल पे पड़ी, आपकी परछाई का movement पकड़ लिया, तो उसको बोलते थे सिलहुट। अगला होता है सरफेस। सरफेस देख के भी आप एकदम से पकड़ सकते हो कि मतलब प्लेन सा सरफेस आ गया, कोई चिकना सा एकदम से, है ना, वो चीज़ तो ऊबड़ खाबड़ इसीलिए बोलते हैं सरफेस होना चाहिए। पांचवा होता है स्पेसिंग। स्पेसिंग मैंने बताया बिल्कुल क्लियर स्पेसिंग। स्पेसिंग में जैसे सपोज करो कि व्हीकल्स पार्क करने हैं, कोई टेंट, टेंट लगाने हैं, तो एक साथ ऐसे सीरीज़ में टेंट लगा दिए, एक साथ ऐसे सीरीज़ में व्हीकल पार्क कर दिए, तो दूर से पता चल जाता है कि यहाँ पे सीरीज़ में लाइन वाइज कुछ खड़ा है, लाइन वाइज कुछ टेंट लगे हैं, कुछ हरकत हो रही है। तो स्पेसिंग उबड़ खाबड़ रखते हैं, एक टेंट यहाँ खड़ा है, एक इधर एक इधर, ऐसे ऊट पटांग करके। व्हीकल भी ऐसे प्लॉट करते हैं या खड़े भी ऐसे होते हैं, फॉर्मेशन ऐसे लेते हैं। क्लियर। सिक्स्थ है movement. movement आप चल के गए इधर से उधर, आगे बताऊंगा मूवमेंट्स के टाइप्स कैसे कैसे movement करते हैं, आपका movement पकड़ में आ गया, उससे भी दिक्कत हो जाएगी। सेवन्थ है शाइन, कहीं कोई चीज़ एकदम से शाइन कर गई, सपोज करो बेल्ट का बिल्ला था वो शाइन कर गया, जो आपकी ncc यूनिफॉर्म का बेल्ट का बिल्ला होता है ना वो बहुत, बहुत शाइन करता है, उससे एकदम पकड़ में आ जाओगे। लेकिन आपने देखा होगा आर्मी पर्सनल्स वगैरह को वो बैटल वाली यूनिफॉर्म में जब होते हैं तो उनके शोल्डर के स्टार वगैरह भी मतलब प्रिंटेड होते हैं, बेल्ट जो बेल्ट का बिल्ला होता है वो ब्लैक होता था कि वो बिल्कुल शाइन ना करे, कोई पार्ट शाइन कर गया, स्टार शाइन कर गया, है ना, उसकी राइफल से बुलेट निकली, वो स्पार्क शाइन कर गया, पता चल जाएगा कोई इंसान है। पोजीशन, हाँ वही पोजीशन, सामने पोजीशन ही दिख गई, आपने अपनी पोजीशन ही दिखा दी। पोजीशन वैसे ही मैंने अभी भी बताया ना जैसे दिखेगा, बॉडी पार्ट्स में बहुत ज़्यादा स्पेसिंग करके खड़े हो रखे हो, बिल्कुल कम, बिल्कुल खुद को पिचका के नहीं खड़े, खुल के खड़े हो चौड़ में एकदम, है ना वाला, तो पता चल जाएगा एकदम।
स्पेसिंग से, वो पोजीशन से आपकी, ठीक है। नाइन्थ तक कॉन्ट्रास्ट, कॉन्ट्रास्ट मतलब यही कि आप कलर डिफरेंस में नहीं खड़े हो रखे, है ना। जैसे वाइट कलर के ऊपर ये चीज़ दिख रही है ना साफ साफ, ये ब्लैक पेन तो और भी साफ दिख रहा होगा, तो कॉन्ट्रास्ट अलग हो जाएगा बिल्कुल। तो आपको इन्वायरमेंट के साथ में मिक्स होना है, तो कॉन्ट्रास्ट से पकड़ में आ सकता है कोई इंसान, ठीक है। अगला होता है नॉइज़, साउंड या एक्टिविटी, कोई भी आवाज़ आ गई या कोई हरकत हुई तो, जैसे सपोज करो कि आप कहीं पे crawl करके जा रहे थे, वहाँ पे चिड़िया उड़ने लगी, पता चल जाएगा वहाँ पे <laughs> शोर हो रहा है, चिड़िया उड़ी, <laughs> एकदम से पता चल जाएगा। या कोई दुश्मन आ रहा है, आप ऐसे ताक लगा के बैठे हो, आपको पता चला एकदम से वहाँ पे बर्ड्स उड़ी बहुत सारी, आपको पता चल जाएगा कोई है उधर, कोई स्नेक आया या फिर कोई इंसान आया, चल जाता है पता इतना, ठीक है। इनको चार बार बोलेंगे आपको याद हो जाएंगी ये। Factors that make objects visible, कौन कौन सी? Shape, shadow, silhouette, surface spacing, movement, shine, position, contrast, noise, sound, activity. Clear? आगे बढ़ जाऊँ, नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हमारा। नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा Judgingdistance. कौन सा topic? Judging distance. Judging distance मतलब क्या होता है कि आप यहाँ पे खड़े हो रखे हो, आप सामने वाले बंदे को देख के बताओ कि वो कितनी दूरी पर खड़ा है। इसमें छः मेथड आते हैं, मैंने इसकी अलग वीडियो बना रखी है, आपको अगर और ज़्यादा डिटेल में समझना है तो आप वो वीडियो देख लेना। इसमें मैं आपको क्विकली समझा देता हूँ। इसमें छः मेथड होते हैं, ये छः मेथड के नाम आपको रटे होने चाहिए। क्या होने चाहिए? रटे होने चाहिए। कौन कौन सा? Unit measure method, appearance method, section average, key range, halving, bracketing या हाफिंग भी बोलते हैं इसको। कौन कौन से? Unit measure method, appearance method, section average, key range, halving, bracketing. इन्हें रट लेना भाई, मैं पहले बता रहा हूँ, पेपर में आएगा, मुझे मत कहना फिर। यूनिट मेजर में क्या करते हैं, सौ यार्ड्स तक की, हंड्रेड यार्ड्स तक का कोई डिस्टेंस होता है ना, उसको, उसका अंदाज़ा लगाते हैं कि हंड्रेड यार्ड्स तक पे होगा, ये इसमें हो जाता है। अपीयरेंस मेथड में अपीयरेंस देख के कैसा अपीयर कर रहा है, कैसा दिख रहा है वो इंसान, उससे जैसे दो सौ यार्ड पे किसी भी इंसान के सारे बॉडी पार्ट दिखते हैं और डिस्टिंग्विशेबल होते हैं, मतलब विजिबल होते हैं, एकदम बता दो कि ये हाथ ये ऐसे करके। टू फिफ्टी यार्ड पे वो नीलिंग घुटनों पे से हल्का सा झुका हुआ दिखाई देता है, इतना क्लियर हुआ। तीन सौ यार्ड पे से उसका फेस ब्लर दिखता है, फेस पे बता नहीं पाओगे आप कान ना कहाँ कहाँ है, ब्लर हो जाएगा बिल्कुल। चार सौ यार्ड पे उसके बॉडी पार्ट भी डिफिकल्ट हो जाएंगे डिस्टिंग्विश करने, आप ये नहीं बता पाओगे उसका हाथ वाथ ये सब कुछ हो रहा है, movement आप उसके पकड़ में नहीं ला सकते, ठीक है। पाँच सौ यार्ड पे क्या होगा, उसकी बॉडी ठिग्गी हो जाएगी, टैपर समझ रहे हो, बहुत ठिग्गी, ठोक दिया उसे किसी ने ऐसी, ठीक है। छः सौ यार्ड पे होगा कि उसका जो सर होगा ना, खोपड़ी मुंडी, वो एक डॉट की तरह दिखाई देगी, इतना। अगला होता है सेक्शन एवरेज। ये हम तब यूज़ करते हैं जब हमारे पास बहुत ज़्यादा टाइम मौजूद हो, पूरी सेक्शन का एवरेज निकलवाते हैं। सेक्शन एवरेज, एवरेज मतलब जैसे सेक्शन में कितने दस लोग होते हैं, तो जो कमांडर साहब थे उन्होंने पूछा चलो बताओ तुम्हें कितना दिख रहा है, एक बोलेगा पाँच सौ, दूसरे ने बोला चार सौ, एक बोलेगा साढ़े चार सौ, एक बोलेगा पाँच सौ, दूसरा फिर साढ़े चार सौ, ऐसे करके दसों से पूछेंगे। फिर देखा एवरेज, एवरेज चार सौ साठ के करीब सब, मतलब एवरेज निकल के इतना आ रहा है, तो इतना डिस्टेंस मान लिया जाता है। ये तब यूज़ करते हैं जब बहुत ज़्यादा टाइम मौजूद हो। अगला होता है की रेंज, are से रेंज, are से रेफरेंस।
आर से रेंज, आर से रेफरेंस। इसमें कोई रेफरेंस यूज़ करते हैं, जैसे सपोज करो कि मैं यहाँ पे खड़ा हो रखा हूँ, कोई एनिमी दूर खड़ा है और बीच में हमारे एक पोल आ रहा है, है ना, तो मेरे को पता चल गया अच्छा एक पोल बीच में ना दो पोल आ रहे हैं, जैसे ऐसे ड्रॉ कर दूँ, ये मैं खड़ा हो रखा हूँ, ये एनिमी खड़ा हो रखा है, तो यहाँ पे एक पोल है, यहाँ एक पोल है, तो मुझे ये पता है कि इन पोल के बीच का डिस्टेंस ना सौ यार्ड होता है, ये मुझे पता है। फिर यहाँ पे पोल शुरू हुआ, फिर मेरे बगल में पोल था, तो ऐसे करके मुझे ये पता था, ये पोल जो था मुझे ये मालूम है, बाहर जो खंबे लगे होते हैं ना आपके लाइट वाले, वो सौ सौ यार्ड की दूरी पे लगे होते हैं, ठीक है। तो मेरे को ये चीज़ पता थी, तो यहाँ पे दो पोल आ रहे थे बीच में हमारे, तो मेरे को देख के पता चल गया अच्छा इसकी इसकी हो ना हो सौ दो सौ तीन सौ यार्ड की इसकी दूरी होगी। मैंने क्या किया, रेफरेंस यूज़ कर लिया। ये सबसे आसान मेथड होता है, मतलब अच्छा मेथड होता है एक्यूरेट पता लगाने के लिए, ठीक है। अगला हाफिंग। हाफिंग में क्या कर सकता हूँ, मैं ये खड़ा हो रखा हूँ और ये एनिमी खड़ा है, तो ये बहुत दूरी पे खड़ा है, बहुत दूर खड़ा है, मेरे को पता नहीं चला कहाँ है, तो मैं क्या इमेजिन करूँगा कि बीच में कोई पॉइंट इमेजिन कर लूँगा ऐसे दिमाग में, सोचूँगा यहाँ तक का डिस्टेंस लगभग होगा तीन सौ यार्ड के करीब होगा यहाँ तक का डिस्टेंस, तो हो ना हो इसका डिस्टेंस कितना छः सौ यार्ड होगा, क्योंकि मैंने बीच में आधा इमेजिन कर लिया फिर उसे डबल कर दिया, ये हाफिंग हो गया। हाफ में आधा इमेजिन करो फिर डबल कर लो, क्लियर। लास्ट होता है आपका छठे वाला ब्रैकेटिंग। ब्रैकेटिंग में देखो क्या करते हैं कि मैं यहाँ खड़ा रखा हूँ और मुझसे यहाँ का डिस्टेंस पूछ लिया, इसका एनिमी का जो भी समझ लो है ना, ये डॉट का डिस्टेंस पूछ लिया, तो मैं क्या करूँगा, जैसे मैंने देखा कि इसमें मैक्सिमम इसका डिस्टेंस लगभग कितना हो सकता है, मैक्सिमम होगा हज़ार यार्ड। मैंने कहा कुछ भी हो जाए किसी भी कीमत पे हज़ार यार्ड से ज़्यादा तो होगा ही नहीं, और मिनिमम कितना होगा, मैंने कहा मिनिमम हो सकता है पाँच सौ यार्ड, मतलब कुछ भी हो जाए ज़मीन आसमान एक हो जाए पाँच सौ यार्ड से कम नहीं हो सकता और हज़ार यार्ड से ज़्यादा नहीं हो सकता। तो इनके बीच वाला क्या नंबर होगा, सात सौ पचास यार्ड, ये कंसिडर कर लेंगे ब्रैकेटिंग में, ब्रैकेट बना लिया हमने, मैं क्या कहूँगा सात सौ पचास यार्ड है सर इसका डिस्टेंस, मैक्सिमम ले लो मिनिमम ले लो, बस इतना होता है। ये क्लियर हो गया। अगला, this is very very important, judging distance से क्वेश्चन आता ही आता है, कुछ भी कर लो इससे क्वेश्चन आएगा ही आएगा, कुछ भी मतलब कुछ भी, ठीक है। viva में ये मेरे से पूछा सवाल, overestimate क्यों करते हैं डिस्टेंस को। देखो इसमें आप ना कोई एक याद कर लेना, दूसरा उसका उल्टा होता है, क्लियर। देखो overestimate मतलब अब भगवान तो है नहीं कि एकदम एक्यूरेट बता देंगे डिस्टेंस, overestimate डिस्टेंस हो जाता है मतलब overestimate करते हैं, ज़्यादा बता दिया डिस्टेंस को, ओवर मीन्स ज़्यादा। तो ज़्यादा कब कब बताएंगे, जब रोशनी खराब हो, अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा, light is bad, the sun is in observer eye, सूरज तुम्हारे सामने हो बिल्कुल, आप खड़े हो रखे हो, सूरज आपके आँख आंखों के आगे है बिल्कुल, तब आँख में ही है सूरज, तो आप ओवर ज़्यादा बताओगे डिस्टेंस को। Object is small in relation to surrounding, जो ऑब्जेक्ट है वो अपनी सराउंडिंग के हिसाब से बहुत छोटा है, तब आप उसका डिस्टेंस बहुत ज़्यादा बता दोगे, ठीक है। Looking through the narrow lane, narrow lane ऐसे बोलते हैं, ऐसे कोई करके स्ट्रीट जा रही होगी तो ऐसे नैरो में आपने देखा कोई चीज़, तब आप ज़्यादा बताओगे डिस्टेंस। लाइंग डाउन, आप लेट रखे हो ज़मीन पे, आप लेट रखे हो ज़मीन पे, तब आप डिस्टेंस ज़्यादा बता दोगे, ठीक है। अगला होता है underestimate कब करेंगे? underestimate मतलब underestimate, कम समझना, कम कब कर देंगे, इसी का उल्टा कर दो। लाइट इज बैड, इसमें बता दो लाइट इज ब्राइट, जब रोशनी बहुत ज़्यादा ब्राइट हो तब ज़्यादा है। इसमें था sun is in observer eye, सूरज जो था इंसान के आगे था, इसमें करेंगे sun is behind the observer, सूरज तुम्हारे खोपड़ी के पीछे चला गया, सूरज जो है खोपड़ी के पीछे गया, सर के पीछे चला गया, तब underestimate कर देंगे। देखो इसमें overestimate में सूरज आगे, overestimate में सूरज आगे, underestimate में सूरज पीछे चला जाएगा, ऐसे ट्रिक की तरह याद रखना। अगला होता है object is small in relation to surrounding, object छोटा, इसमें उल्टा कर दो, object is large in relation to surrounding, object अपनी सराउंडिंग के हिसाब से बड़ा है तो हम underestimate कर देंगे। अगला है कि some dead ground between, dead ground अभी भी बताया, वो आ गया अगर बीच में ऑब्जेक्ट और ऑब्जर्वर के, तब underestimate हो जाएगा। ऑफकोर्स वो डिस्टेंस तो दिखेगा ही नहीं ना, जो डेड ground वाला होगा वो तो कट हो जाएगा। लुकिंग अप द हिल, जैसे सपोज करो कि ये हिल है और मैं यहाँ खड़ा रखा हूँ, अगर मैं ऐसे ऊपर की तरफ देख रहा हूँ तब मैं underestimate करूँ, कम बताऊँगा डिस्टेंस। क्लियर? यहाँ तक किसी कोई डाउट कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, कोई डाउट हो तो। अगला टॉपिक देखते हैं टारगेट्स। कौन सा target? target वाला टॉपिक देखते हैं। सबसे पहले डेफिनेशन देखिए, target होता क्या है। An object indicated with view by bring down fire, to bring down fire on it whenever required. मतलब क्या हुआ इसका, target क्या होता है? देखो, एक कोई ऑब्जेक्ट जिसको इंडिकेट किया जाए व्यू से, मैं जिसको देख रहा हूँ, टू ब्रिंग डाउन फायर, गोली चलाने के लिए जब भी जरूरत हो, वेन एवर रिक्वायर्ड, है ना। target वही तो होगा। एक, एक ऐसा ऑब्जेक्ट है आगे पे, एक ऐसा ऑब्जेक्ट है आगे पे जिसको मैं देख रहा हूँ और जिसमें मैंने निशाना साध रखा है with a view to bring down fire, जिसमें मैं कभी भी गोली चला सकता हूँ, जब आप बोलेंगे दादा दादा शुरू हो गया, ये target होता है, सिंपल। अब इसमें दो क्वेश्चन पूछते हैं आपसे, method to indicate easy target, methods to indicate difficult target, और एक handangles, बस इतना सा है। देखो इजी target का है डी डी आर, ये इसकी ट्रिक हो जाएगी डी डी आर। कौन सा? D D R, D D R method. Easy target कैसे करेंगे? इंडिकेशन, देखो इनका एक्सप्लेनेशन कहीं पे नहीं पूछते, अब तक मैंने जितने पेपर सॉल्व किए हैं उनमें कहीं पे नहीं पूछा हुआ, तो मैं खाली इसका पॉइंट बता रहा हूँ क्योंकि डायरेक्ट ncc के अंदर डायरेक्ट क्वेश्चन फेंकते हैं, बिल्कुल डायरेक्ट, ठीक है। तो कैसे कर सकते हैं हम इजी target को, कैसे इंडिकेट करेंगे? इंडिकेट मतलब समझ रहे हो, बताना। देखो जैसे तुम्हारे सामने फ़ोन है तो मैंने target इंडिकेट किया, <laughs> ठीक है। तो इंडिकेशन बाय डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन बताओ उस चीज़ का कि कोई भी चीज़ कैसी है, सामने पे एक लंबा सा मीनार है, तो डिस्क्रिप्शन हो गया। इंडिकेशन बाय डायरेक्शन, उसकी डायरेक्शन बता दी मैंने, तुम्हारे लेफ्ट साइड में पलंग रखा है या तुम्हारे राइट साइड में कुर्सी है, तो ये डायरेक्शन बता दी। रेंज बता दूँगा कि, अ, मतलब इंडिकेशन बाय रेंज, रेंज भी बता सकता हूँ। रेंज मतलब कि तुमसे सौ यार्ड की दूरी पर अगला खंबा मिलेगा, तुमसे दो सौ यार्ड की दूरी पर आ, कोई लड़की खड़ी है, ऐसे करके कुछ भी है ना, तो रेंज बता दी मैंने। अगला हो सकता है कि indication by direction and range, मतलब मैंने डायरेक्शन भी बताई और रेंज भी बता दी कि तुम्हारी दाहिनी तरफ, तुम्हारे राइट साइड में 400 मीटर की दूरी पर दुश्मन है। तो ये क्या किया, डायरेक्शन बता दी, रेंज बता दी। तो ये तरीके हैं किसको, target को इंडिकेट करने के। बता दोगे, indication by description, indication by direction, indication by range या indication by both direction and range. Clear. Next देखिए, इंडिकेशन ऑफ difficulttargets. अब डिफिकल्ट target आ गया, उसको कैसे इंडिकेट करेंगे। पहला मेथड इसमें वही आता है, बाय directionmethod. अब इसमें directionmethod में अब ऊपर तो सिंपल बताया, डायरेक्शन बता दी, लेफ्ट राइट ऐसे करके। इसमें क्या करते हैं कि इसमें जनरल लाइन ऑफ डिस्क्रिप्शन भी डायरेक्शन में देंगे, एक रेफरेंस पॉइंट भी दे देंगे, या कोई लैंडमार्क वगैरह होगा वो भी बता देंगे, रेफरेंस पॉइंट हो गया कोई, है ना, या कोई लैंडमार्क हो गया, स्पेसिफिक जगह होगी कोई, वो सब कुछ बता देंगे इसमें। डिफिकल्ट target है तो ये सारी डिटेलिंग देनी पड़ती है। आप खाली इतना याद रखना, बाय directionmethod. क्या याद रखेंगे खाली, बाय directionmethod. इसमें ऐसे ऐसे बता देते पूरा ना कि अ, जैसे डायरेक्शन में जनरल लाइन ऑफ डिस्क्रिप्शन दी, तुम्हारे सामने है ना एक, तुम्हारे सामने एक सूखे कुएं के बगल में, सूखे कुएं के बगल में पैंतालीस डिग्री घूमने पे कोई target है, ऐसे करके। तो ये जनरल लाइन में ही बोला मैंने, लेकिन इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड करके बोल दी क्योंकि target डिफिकल्ट था। सेंस क्लियर हुई। अगला देखिए बाय रेफरेंस पॉइंट मेथड। अब इसमें रेफरेंस पॉइंट दे दिया आपको कोई, है ना, कि रेफरेंस पॉइंट वही कन्वेंशनल साइन का कोई भी सिंबल उठा लेना आप, जैसे कि अभी अभी बोला मैंने कि सामने target है आपके 45 डिग्री लाइट हाउस के बगल में, ऐसे करके सामने 45 डिग्री लाइट हाउस के बगल में। ये चीज़ तो समझते हो ना कि जैसे नॉर्थ ये डायरेक्शन वगैरह वाली, साउथ ईस्ट वेस्ट, तो ये वाले 90 डिग्री, ये वाला 180 डिग्री, ये वाला ऐसे पूरा, ये 270 डिग्री, और ये पूरा हो जाता है 360 डिग्री। अगर मैं ऐसे बोलूँ कि नॉर्थ और ईस्ट वाली डायरेक्शन हो गई है, तो इनके बीचों बीच से जाएगा 45 डिग्री बीच वाला, है ना, इसको डाल देंगे तो बाईस, साढ़े बाईस डिग्री ऐसा। तो ये साढ़े बाईस वाले को बोल देते हैं slight, slight G S T, slight left slight right. तो मतलब स्लाइट लेफ्ट स्लाइट राइट मतलब साढ़े बाईस डिग्री लेफ्ट, सॉरी साढ़े बाईस डिग्री लेफ्ट या साढ़े बाईस डिग्री राइट, तो स्लाइट बोल देंगे। अगर बोल देंगे हाफ, अगर बोल देंगे हाफ लेफ्ट हाफ राइट, तो जैसे मैं खड़ा हूँ तो मुझे मुझसे बोला कि स्लाइट नहीं हाफ लेफ्ट हो जाओ, तो मैं हाफ लेफ्ट हो जाऊँगा पैंतालीस डिग्री इधर, या मुझसे बोला हाफ राइट हो जाओ तो मैं बोलूँगा पैंतालीस डिग्री इधर, हाफ राइट हो गया। अगर स्लाइट बोलते ये हुआ स्लाइट, ये हो गया हाफ। अगर बोला लेफ्ट <laughs> अगर बोल दिया लेफ्ट मतलब फुल मुड़ना है, मुझसे बोला मैं यहाँ खड़ा हो रखा हूँ सीधा, मुझसे बोला लेफ्ट, लेफ्ट तो इस साइड होगा सॉरी, मुझसे बोला राइट, पूरा नब्बे डिग्री ऐसे घूम गया पूरा, समझ गए ना इतना। एक बार और देखो फिर से, अगर मुझसे बोला कि slight left, sorry slight right, अगर मुझसे बोला स्लाइट राइट तो स्लाइट बाई साढ़े बाईस डिग्री, अड़तालीस डिग्री। अगर मुझसे बोला कि लेफ्ट, पूरा लेफ्ट, तो ऐसे फुल घूम जाएंगे। क्लियर हुआ ना इतना? तो ये रेफरेंस पॉइंट यूज़ करते हैं और एंगल यूज़ करके बता देते हैं। डिफिकल्ट target में ये सब जरूरत पड़ता है, ठीक है। अगला हो गया क्लॉक रे मेथड, इसमें घड़ी वगैरह का यूज़ करके करते हैं कुछ भी। आपको खाली मेथड के नाम याद रखने हैं। अगला होता है डिग्री मेथड। अब इसमें डिग्री ये वाली भी यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद handangles की डिग्री भी यूज़ करते हैं। हैंड एंगल की डिग्री ये वाली होती है, अभी बताऊंगा कौन कौन सी, ये याद रखना है, पूछते हैं ऐसे इंस्ट्रक्टर पूछेगा ऐसे दिखा के बताना जरा ये कितने डिग्री का होगा, ऐसे करके पूछ देंगे, ठीक है। उसके बाद finger beneath hand span method, कौन सा? Finger beneath hand span method, ये भी ऐसे होता है, मतलब आपको खाली नाम याद रखने हैं, एक्सप्लेनेशन कोई नहीं पूछता। कौन कौन से मेथड थे डिफिकल्ट target के, देख लो एक बार कौन से। Directionmethod, reference point method, clock ray method, degree method, fingers beneath and hand span method, ठीक है। एक ये देखिए handangles वेरी इंपॉर्टेंट, ये पूछते हैं, मतलब इंपॉर्टेंट है। तो जैसे आपका ये हाथ हुआ तो यहाँ से लेके यहाँ तक का तीन डिग्री होता है। अगर ऐसे पूरा ले लीजिए आप, यहाँ से लेके यहाँ तक का आ गया तो ये हो जाता है आठ डिग्री। अगर मैंने ऐसे हाथ खोला और इस उंगली से लेके इस छोटी उंगली तक के एंगल में नापूंगा तो वो होगा बारह डिग्री। अगर मैंने पूरा हाथ खोल के अंगूठे से लेके उंगली तक का नाप लिया उन्नीस। इसको चार बार बोलो आप, तीन आठ बारह उन्नीस, कौन सा? तीन आठ पूरा, फिर ये बारह, फिर ये पूरा पूरा उन्नीस, तीन आठ बारह उन्नीस, कितने डिग्री? तीन आठ बारह उन्नीस, कितने डिग्री? तीन आठ बारह उन्नीस, ठीक है। अगर ऐसे पूछा, एक उंगली दिखा के पूछा तो बोल देना सर ये होता है वन डिग्री। कितना होता है? वन डिग्री। ये क्लियर? आगे बढ़ूँ, ठीक है। लास्ट टॉपिक था हमारा movement with and without arms, very interesting topic, very very interesting topic. Movement with and without arms. अब movement कैसे, एक जगह से दूसरी जगह जाना है, कहाँ? बैटल फील्ड के अंदर पे, तो कैसे कैसे जाते हैं। अब देखो crawling by day with rifle. अब आपके हाथ में कोई राइफल है और आपको crawl करना है तो किस किस तरह से crawl कर सकते हैं। मंकी रन, देखो मंकी कैसे जाता है कूद कूद के, वो वाला। लेपर्ड रन, लेपर्ड रन में बिल्कुल ज़मीन से चिपक के, है ना, चिपक के बिल्कुल कोहनी का और घुटनों का यूज़ करके आगे सरकते हैं, उसको लेपर्ड रन बोलते हैं। वॉक, देखो इसमें ध्यान रखना, वॉक जब भी की जाएगी अपनी मुंडी हमेशा ऊपर करके की जाती है, मुंडी नीचे करके कभी वॉक नहीं की जाती, है ना। ऐसे सर झुका के अभी वॉक नहीं करते आर्मी वाले बंदे, क्योंकि फ़ायदा क्या उसका सर झुका के वॉक करे, मुंडी ऊपर करके देख देख के करो ना, इधर उधर अड़ोसी पड़ोसी में कोई एनिमी तो नहीं। ये roll आपने करोगे कलाबादी खाना, फ्रंट roll बैक roll, है ना, ऐसे आगे साइड कलाबादी। Roll में आप ये चीज़ ध्यान रखेंगे, सपोज करो आपके ऊपर कहीं से गोली आ रही है एकदम से, तो ये roll वाला सबसे क्विकेस्ट movement होता है किसी भी पोजीशन से दूसरी जगह जाने का। Roll देखा व्हील की शेप में आप बन जाते हो, तो ये सबसे क्विकेस्ट मेथड होता है। जैसे सपोज करो आपके एनिमी ने फायर कर दी तो आप एकदम से roll कर जाओ, कहाँ roll करो? साइड में, साइड में roll कर जाइए, लेफ्ट साइड या राइट साइड, क्लियर। ये क्रॉलिंग विद राइफल। अगर आपसे पूछ ले नेक्स्ट क्रॉलिंग बाय डे, मतलब दिन के अंदर with L M G, L M G होता है लाइट मशीन गन, इसमें नी crawl, वही ज़मीन पर बिल्कुल रिपट चिपक के ना अपने घुटनों का, नीज का यूज़ करके crawl करते हैं। साइड crawl एक हाथ से ऐसे कोने से crawl करते हैं, वो वाला हो जाता है। लेपर्ड crawl ऊपर वाली वही, इसमें घुटने और कोहनी दोनों चीज़ का यूज़ कर देते हैं, है ना, वो लेपर्ड crawl हो जाती है। ये एल एम जी के साथ में करते हैं। साइड crawl एल एम जी वगैरह के साथ में इसलिए की जाती है क्योंकि एल एम जी थोड़ी हैवी गन होती है ना, तो उसको जैसे साइड से crawl करे तो दूसरे घुटने से मार मार के सरकाते रहते हैं राइफल को भी आगे, राइट हैंड में पकड़ पकड़ के जैसे भी लेके राइफल आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखिए क्रॉलिंग इन नाइट अगर आपसे पूछ ले तो ये होता है घोस्ट वॉक। कौन सी? भूतों वाली वॉक जो होती है। अभी भूतों वाली वॉक कैसी होगी भाई? भूतों वाली वॉक होती है कि आप सर्कुलर movement करते हो, मतलब जैसे, अ, एक, एक जगह से घूम घूम सी के जाते हो, सर्कुलर सा movement लिया यहाँ पे ऐसे कर करके घूम घूम के जाओगे, मतलब घुमावदार, घुमावदार रास्ता पकड़ के जाओगे, इतना समझ लो घोस्ट वॉक में। कैट वॉक और किटन वॉक दोनों वॉक बहुत स्लो होती हैं, बहुत ज़्यादा। कैट वॉक और देखो इसमें बेसिक डिफरेंस बताऊँ, कैट वॉक का आप समझ लीजिए, अ, कि जैसे आपने दोनों हाथ ऐसे ऐसे पे आगे रखे और दोनों पैर आगे रखे और उसके बाद आप आगे बढ़ रहे हैं, ये तो होगी कैट वॉक। किटन वॉक हो जाती है कि आपने दोनों हाथ ऐसे रखे और ऐसे कर करके आप आगे बढ़ रहे हो, मतलब ऐसे करे और पैर वैसे, जैसे बच्चा गुडलियो नहीं चलता, छोटा बच्चे को देखा नन्हा सा रसगुल्ला, वो जैसे चलता है, वो किटन वॉक हो जाती है। तो एक थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है इनमें। ये दोनों वॉक काफ़ी स्लो होती हैं, आराम आराम से करनी होती है, क्योंकि नाइट में हमें खतरा होता है कि, कि, कि एनिमी को जल्दी पोजीशन का पता बिल्कुल ना चले और हमें भी चोट वोट ना लग, ना लग जाए, है ना। तो ये सेफ movement होते हैं, बिल्कुल आराम आराम से करके जाओ। स्लो होते हैं, बहुत स्लो होते हैं, बट सेफ होते हैं। हमें ये चीज़ का ध्यान रखना होता है कि कैट वॉक और किटन वॉक पता है कब यूज़ की जाती है? जब ground थोड़ा सा वैसा हो, हार्ड हो, मतलब hard in the sense suppose करो कि ground पे बहुत सारे पत्ते पड़े हुए हैं, है ना, ऐसे करके बहुत सारी चीज़ें बिछी हुई हैं और उन पर अगर पैर रखा या हमने ऐसे ऐसे क्या बोलते हैं लेपर्ड रन, बिल्कुल रगड़ा खा के गए नीचे पे, तो कितनी आवाज़ होगी उस पर, सोच रहे हो, है ना, पत्तों की, पत्थर की, ये सब की, इनकी बहुत आवाज़ होने वाली है। तो अगर ऐसा कोई ground है तो हम ये वाली वॉक्स लेते हैं, ऐसे कर करके जाएंगे तब तो कुछ नहीं होगा ना, पत्तों वगैरह की आवाज़ बहुत कम होने वाली है। मेरी चीज़ क्लियर होगी है बिल्कुल। अभी points to remember while movement, अब ये लास्ट देख लीजिए कि सपोज करो आप movement कर रहे हो तो आपके दिमाग में कौन कौन सी चीज़ें आपको याद रखनी है। ये सब movement देख रहे हो ऊपर वाले, movement करते हुए move from cover to cover, cover अभी भी बताया क्या होता है, cover से cover की तरफ चलना होता है आपको, मतलब एक झाड़ी से दूसरी झाड़ी, फिर दूसरी झाड़ी तीसरी झाड़ी, ऐसे झाड़ी टू झाड़ी movement करना होता है, या झाड़ी टू झाड़ी नहीं, पत्थर टू पत्थर, आड़ों में, इनको आड़ बोलते हैं, जिसके पीछे आप छुप सकते हो, उसके हिसाब से cover to cover movement करते हैं। Weapon must always keep ready to use, मतलब ऐसा नहीं कि movement करो तो सारा ध्यान movement पे ही है, नहीं, जो आपकी राइफल है, जो वेपन आप हाथ में ले रहे हो ना, वो बिल्कुल रेडी टू यूज़ होना चाहिए, एकदम एनीमी आया तो खटाक से उसकी जय माता दी, ठीक है। अगला देखिए, look carefully all around for enemy, अपने चारों तरफ बिल्कुल चौकन्ने होके देखो कि एनिमी कहाँ है, ठीक है।
If shot at drop and crawl away to the side. अभी भी बताया कि आप पे एकदम से एनिमी की बुलेट आई या गोली चली तो आपको क्या करना है, एकदम से crawl कर देना है साइड में, है ना, या लेफ्ट साइड या राइट साइड। और कैसे crawl करोगे, roll करके crawl करोगे, roll वाला कलावा दिखाओगे, बहुत सारी मूवीज़ में देखा होगा ये चीज़ आपने, ठीक है। Always consider the alternative route, ऐसा नहीं कि जो रूट है आप उसी के साथ साथ जा रहे हो, हमेशा दिमाग में ये रखो कि इसका ऑल्टरनेटिव रूट क्या क्या हो सकता है, या ऐसा रूट कौन सा हो सकता है जिसको एनिमी को शक ही ना हो कि मैं इस रूट से आ सकता हूँ, वैसे वाला, ठीक है। Do not disturb the birds, birds को बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करना। आप movement ऐसे मैंने बताया ना, movement करते हुए जा रहे हो और आपने ऐसी जगह movement करा, किसी बर्ड को तंग कर दिया, तो भाई वहाँ से बहुत सारी पक्षी पक्षी उड़ेंगे, वो डिस्टर्ब होंगे, शोर मचाएंगे, तो आपकी पोजीशन का पता चल जाएगा। क्लियर, ये सारी चीज़ें थी हमने पढ़ा इसमें, ठीक है, हमने cover कर लिया। देखो क्या क्या fieldcraft का description of ground, typesofground, उसका डिस्क्रिप्शन आपको पता चल गया, कैसे डिस्क्राइब करो ground को। ऑब्जर्वेशन और concealment कैसे करना उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट पता चल गए। और फैक्टर्स that aid recognition आपको पता चल चुका है। Judgingdistance कैसे करेंगे, overestimate और underestimate कैसे होता है डिस्टेंस, target को कैसे इंडिकेट करेंगे आपने देख लिया, डिफिकल्ट target कैसे करेंगे और ईजी target कैसे करेंगे, handangles क्या होते हैं आपको क्लियर हो चुकी है ये चीज़। Movement कौन कौन से थे दिन में, राइफल के साथ, लाइट मशीन गन के साथ, या रात में movement कौन से थे, विद आर्म्स, विद आर्म्स मतलब विद वेपन्स, है ना, और उनके साथ में उन्हें वॉक करते हुए किस किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। I hope ये सारी चीज़ क्लियर। नेक्स्ट पार्ट में, पार्ट सेकंड में आपकी ये वाली वीडियो बनेगी आपकी battlrcraft की। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।